Welcome back to Abhyaskul classes. तो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं Ring Theory का, जो कि मल्टीपल टाइम्स पेपर में आ चुके हैं। तो पहले क्वेश्चन की स्टेटमेंट समझते हैं। तो क्वेश्चन में आपके पास एक गिवन क्या चीज़ है, एक रिंग आर है और वो इस प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करते हैं कि अगर आप एक्स वाई का स्क्वायर करो तो आपके पास एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बनेगा। देखो, ये कोई आम प्रॉपर्टी नहीं है कि हर एक रिंग इसे सेटिस्फाई करे। आमतौर पे हम इस चीज़ को ऐसे लिखते हैं एक्स वाई का स्क्वायर, तो X Y into X Y की फॉर्म में लिखते हैं हम इसको। तो ऐसा नहीं है कि आप इस चीज़ को एकदम से ऐसे लिख दोगे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के फॉर्म में। ये चीज़ ठीक है, हम रियल नंबर में कर लेते हैं, पर हमारे पास बहुत सारी मैट्रिसेस होगी, फंक्शंस होंगे, बहुत सारी रिंग्स ऐसी हैं जिसमें हम ऐसे डायरेक्ट नहीं लिख सकते इस चीज़ को इससे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट समझने वाली चीज़ है कि ये जो रिंग है ये एक खास तरह की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रही है जिसमें आपके पास एक्स वाई का whole square X square Y square के बराबर दे रखे हैं। तो अगर ये इस खास तरह की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रही है तो हमें ये शो करना है कि ये रिंग कॉम्यूटेटिव है। ये रिंग क्या चीज़ है, कॉम्यूटेटिव है। तो हम इसी पार्ट पे ही फोकस करेंगे कि रिंग कॉम्यूटेटिव है। तो इसमें आपके पास दो स्टेप्स फॉलो करेंगे हम। देखो ध्यान से समझना, एक स्टेप हम फॉलो करेंगे, एक बार एक एलिमेंट एक्स लेंगे, एक बार वाई प्लस वन लेंगे, तो इनके ऊपर ये प्रॉपर्टी अप्लाई करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, इसके इसको solve करके जो रिजल्ट आएगा उसमें हम x को x plus one से रिप्लेस करेंगे। x को किससे रिप्लेस करेंगे, x plus one से। तो देखो हमारे पास जो भी डिजायर्ड रिजल्ट है, हमें जो कॉम्यूटेटिव शो करनी है वो चीज़ हमें मिलेगा। तो इम्पोर्टेंट चीज़ आपके पास ये है कि आपको स्टेप्स का एक आइडिया रखना है। पहले पूरे सारे स्टेप्स आप देखनी है, घबराना नहीं है। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि रैंडमली ऐसे ही करते रहते हैं ग्रुप थ्योरी में तो, Ring Theory में तो पता नहीं कहीं से कुछ भी उठा लेते हैं, पर ये बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल सब्जेक्ट है, बहुत लॉजिकली चलेंगे। पहले आपने पूरा थ्योरम का प्रूफ देखना है, मतलब जो न्यूमेरिकल है अपने पास, जो एग्जाम्पल है उसका पूरा प्रूफ देखना है एक बार आपने, ठीक है। तो मान लेते हैं कि x और y आपके पास r से बिलोंग करते हैं, तो x और y plus one भी बिलोंग करेंगे r से, क्योंकि इसमें यूनिटी एलिमेंट दे रखे हैं आपके पास। अगर x और y plus one r से बिलोंग करेंगे तो आप कैसे लिख सकते हो, x into y plus one का whole square equal to x square into y plus one का होल स्क्वायर के बराबर।
जब इसे solve करोगे तो ये क्या बनेगा, एक्स वाई प्लस एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू ये बनेगा x square plus y square plus two y plus one के बराबर। देखो ये तो सिंपली जब आप y plus one into y plus one करोगे तो यही बनेगा इस केस में तो आपके पास। अब इस पे क्या करो, ए स्क्वायर फिर से बी स्क्वायर फिर से टू ए बी। तो टू ए बी में हम ऐसे करेंगे कि जैसे एक्स वाई एक बार एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है, एक बार एक्स एक्स वाई से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये बहुत केयरफुली देखना, x y into x plus x into x y के बराबर, और ये किसके इक्वल बनेगा, ये बनेगा आपके पास x square plus two x square y plus x square के बराबर, ये बनेगा आपके पास। तो फिर से इसे तो हम ऐसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर के बराबर, देखो प्रॉपर्टी का यूज़ किया ना हमने यहाँ पे जो गिवन थी, प्लस फिर आपके पास आ गया एक्स स्क्वायर प्लस फिर आपके पास ये as it is x y x, और इसे लिखेंगे x square y equal to, ठीक है, इक्वल टू ये आपके पास बनेगा x square y square plus two x square y plus x square के बराबर। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें तो कटने के लिए तैयार बैठी हैं, जैसे सबसे पहले ये एक्स स्क्वायर कह रहा है कि इस एक्स स्क्वायर से काट दो मुझे, ठीक है, और उसके अलावा ये एक्स स्क्वायर वाई कह रहा है कि इस तरफ ले जाके सब्ट्रैक्ट कर दो, ठीक है। ऊपर से ये एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर भी कह रहा है कि ये भी काट दो, तो देखो क्या क्या कट गया, एक्स स्क्वायर कट गया, इससे कट गया ये वाला पार्ट, ठीक है। तो आपके पास यहाँ से क्या आएगा, इस तरफ एक्स वाई एक्स बचेगा और इस तरफ बचेगा एक्स स्क्वायर वाई के बराबर, ये टर्म कटेगी इसके साथ, ठीक है, ये कटेगा इसके साथ, सॉल्व हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे बनेगा x y x equal to x square y के बराबर। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, इसका नाम दे दो इक्वेशन नंबर वन। तो हम ये चीज़ लेके चले थे और हम अल्टीमेटली पहुँच गए x y x equal to x square y के बराबर। अभी जो इक्वेशन वन है, रिप्लेस करो एक्स को एक्स प्लस वन से, replace x y x plus one in equation number one, equation number one में रिप्लेस कर दो आप, तो ये क्या बनेगा, x plus one into y into x plus one equal to x plus one का होल स्क्वायर इंटू वाई के बराबर, ठीक है। अब इसे ओपन करो आप, सबसे पहले एक्स प्लस वन को वाई के साथ एडजस्ट किया तो x y plus y into x plus one, ठीक है। अब अंदर वाले पार्ट में क्या होगा, x square plus two x plus one into y राइट। अब फर्दर क्या करना है, हमें वन बाय वन मल्टीप्लाई करना है। सबसे पहले एक्स वाई को एक्स के साथ, फिर इसके साथ, फिर वाई को एक्स के साथ, फिर वाई को वन के साथ। तो जब आप ऐसा करोगे तो क्या क्या टर्म्स आएंगी, X Y X plus X Y plus Y X plus Y equal to, uh, X square Y plus two X Y plus Y के बराबर। अब यहाँ पे हमें जो इक्वेशन नंबर वन का है उसका यूज़ करेंगे। हम ये जो एक्स वाई एक्स है इसकी जगह पे पुट करेंगे एक्स स्क्वायर वाई, ठीक है, plus X Y plus Y X plus Y equal to X square Y plus two X Y plus Y के बराबर, ठीक है। हम इसका यूज़ किए हमने, ये इक्वेशन नंबर वन का यूज़ करके हमारे पास ये चीज़ आई है। तो यहाँ से ये कट गया हमारे पास एक्स स्क्वायर वाई से एक्स स्क्वायर वाई, वाई से वाई भी कट जाएगा, ठीक है। ये जो टू एक्स वाई है ये एक्स वाई उस तरफ जाएगा तो आपके पास एक्स वाई बचेगा, ठीक है। तो वाई एक्स किसके बराबर आ गया, एक्स वाई के बराबर आ गया। So Y X equal to X Y. तो फाइनली हम क्या कह सकते हैं कि ये जो रिंग आर है ये कॉम्यूटेटिव है, ठीक है। तो हमें ये प्रूफ करना था। देखो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है इस, इस चीज़ में आपके पास। ये चीज़ें रियल टाइम एग्जाम में जब आप पहली बार जाओगे, उठ के पेपर दोगे तो, तो कभी ज़िंदगी में ये कर नहीं पाओगे आप पहली बार में, तो कि अनसीन क्वेश्चन आ गया एकदम से देखा और पेपर में बैठे हैं कि कुछ आएगा करेंगे, नहीं, वो चीज़ क्लिक ही नहीं कर पाएगी आपको कभी भी। आप एक स्टेप समझो कि इसमें आपने स्टेप्स क्या किए। सबसे पहले स्टेप में आपने जो गिवन था उसमें आपने y की जगह y प्लस वन लेके चले ताकि हमारे पास ये चीज़ बन जाए। ये चीज़ क्यों बनानी है हमें, क्योंकि इस चीज़ का यूज़ हम आगे जाके करने वाले थे। अभी जो रिक्वायर्ड रिजल्ट आया इसमें हमने x को किससे रिप्लेस कर दिया, x प्लस वन से रिप्लेस कर दिया, x को रिप्लेस कर दिया x प्लस वन से। तो जब x प्लस वन से रिप्लेस किया तो उसके बाद हमारे पास फाइनली ये चीज़ आ गई। बस आपको स्टेप्स याद रखनी है, पेपर के टाइम पे रिवाइज कर रहे हो, ठीक है, कुछ भी कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो तो आपको रिजल्ट को रिकॉल करना आना चाहिए कि ये गिवन था तो इसमें हमने सबसे पहले x और y प्लस वन लिया, फिर हम यहाँ पे ये वाला रिजल्ट पे पहुँचेंगे और इसमें हमने x को x प्लस वन से रिप्लेस करना है, ठीक है।
जैसे जब हम इसमें स्क्वायर खोलते हैं तो स्क्वायर हम नॉर्मल नहीं खोलते हैं। जैसे स्क्वायर खोलने का तरीका क्या होता है, एक्स वाई प्लस एक्स का होल स्क्वायर है मान लो आपके पास, तो हम लिखते हैं X Y plus X into X Y plus X के बराबर लिखते हैं। तो सबसे पहले एक्स वाई का स्क्वायर आएगा क्योंकि इसको इससे मल्टीप्लाई कर दिया, फिर इसके साथ तो एक्स वाई इंटू एक्स आएगा, फिर एक्स को इसके साथ, फिर एक्स इंटू एक्स वाई आएगा, फिर एक्स को इसके साथ एक्स इंटू एक्स आएगा। ठीक है, तो ये बनेगा आपके पास एक्स वाई का whole square plus X Y X plus X square Y plus X square. तो ये इस तरीके से चलता होता है आपके पास, ना कि हम डायरेक्ट ही ऐसे करेंगे जैसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर कर दिया। यहाँ पे ये चीज़ इसलिए हो गया क्योंकि आपके पास वन था, वन को वाई प्लस वाई बनेगा तो वो टू वाई बनेगा। हम सॉल्व इसको भी ऐसे ही करेंगे, वाई प्लस वन का होल स्क्वायर को भी डायरेक्ट हम फॉर्मूला नहीं अप्लाई करते इसमें कभी भी। तो y plus one y plus one हम ऐसे करेंगे, तो y को y से, इसको इसको, तो y square plus y plus y plus one, तो ये टू वाई बन गया आपके पास। ठीक है, इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है जिसमें एक रिंग जिसमें दो एलिमेंट्स का स्क्वायर इंडिविजुअल स्क्वायर के प्रोडक्ट के बराबर हो गया, तो वो रिंग कॉम्यूटेटिव होगी। ठीक है, तो बड़ी अच्छी प्रॉब्लम थी ये, प्रैक्टिस करो इसकी बहुत अच्छे से।